Hello friends, welcome to Saleem ki Gali. और आज दोस्तों ये वीडियो भी सब्सक्राइबर की रिक्वेस्ट पर है और जो पहला कमेंट है वो किया है नीलेश जी ने और उनका कहना है कि एक वीडियो न्यू वाइपर कैसे लगाना है इस पर बनाओ। और जो दूसरा कमेंट है वो किया है चैटर्जी ने और इनका कहना है कि वाइपर कैसे चेंज करें। तो दोस्तों ये वीडियो इसी टॉपिक पर है।
तो दोस्तों वाइपर कैसे चेंज करना है तो उसको सीखने के लिए सबसे पहले चलते हैं हम अपनी गाड़ी के बाहर और बाहर जाने के बाद मैं आपको बताता हूं कि वाइपर कैसे चेंज करना है। क्योंकि दोस्तों जब हमारी गाड़ी का वाइपर ख़राब हो जाता है तो जब हम उसको लेकर जाते हैं वाइपर चेंज करने वाले के पास तो वो हमसे काफ़ी पैसे ले लेता है। तो इसको आप अपने घर पर ही पाँच से दस मिनट के अंदर खुद से ही चेंज कर सकते हैं। तो मैं यही तरीका आपको इसमें बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों ये है हमारा वाइपर गाड़ी का, ठीक है दोस्तों। तो इसको हमें ऐसे उठाना है यहाँ पर और इसको उठाने के बाद यहाँ वाइपर के सेंटर में एक पुश लॉक होता है तो उसको पुश करना है। मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर थोड़ा फोकस करके। तो ये देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर ये एक बटन होता है छोटा सा जिसको हम पुश करते हैं। तो दोस्तों इसको ऐसे यहाँ पर पुश करना है और इस वाइपर को निकालने का तरीका यही है कि इस बटन को यहाँ पर पुश करना है और इस वाइपर को जो है ऐसे रखना है, इसका टी बनाना है वाइपर का। जैसे एक टी होता है तो उसको हम टी बना देंगे यहाँ पर कुछ इस तरीके से और जो है इसको निकाल देंगे। तो मैं आपको पहले ये करके दिखा देता हूँ। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से वाइपर का टी बना देना है, चाय वाला टी नहीं बनाना है, अल्फ़ाबेट वाला टी बना देना है, ठीक है दोस्तों। और उसको टी बनाने के बाद यहाँ पर जो पुश लॉक दिया हुआ होता है इसका, मैं आपको अच्छी तरीके से फिर दिखा देता हूँ। ये देखो दोस्तों, आपको दिख रहा होगा ये एक छोटा सा बटन होता है, ये प्लास्टिक का, इसको मैं दबा रहा हूँ, आप देख सकते हो। तो इसको ही हमें पुश करना है यहाँ पर। और यहाँ पर जो हाथ रखने का तरीका होता है वो ये है, दो उंगली हमें ऐसे रख लेनी है और उस दूसरे हाथ से बटन को पुश कर देना है और इसको जो है हमें नीचे की साइड खींचना है वाइपर को। तो ये हमारा नीचे की साइड निकल आएगा। देखो दोस्तों ये हमारा वाइपर वहाँ से अलग हो चुका है। अब इसको, ये वाइपर को हम ऐसे करके कुछ इस तरीके से बाहर निकाल लेंगे। तो वाइपर जो है गाड़ी का इस तरीके से दोस्तों बाहर निकल आता है। तो ये तो आपको समझ में आ ही गया होगा दोस्तों इस साइड का वाइपर हमने कैसे निकाला है। तो मैं आपको दूसरे साइड का वाइपर भी अभी निकाल कर दिखाऊंगा। तो पहले मैं इसको आपको लगा के दिखा देता हूँ। और दोस्तों अगर आपकी गाड़ी में भी कोई प्रॉब्लम है या कोई दिक्कत है या कोई भी गाड़ी से रिलेटेड वीडियो चाहते हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो दोस्तों, मैं उस पर भी वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही हो तो इसको लाइक ज़रूर कर देना और साथ ही साथ अगर मेरे चैनल पर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं वाइपर को वापस लगाने की। जो इसका लॉक मैकेनिज्म होता है इसको जो हमें ऐसे सीधा नहीं रखना है, इसको थोड़ा सा तिरछा कर देना है, यानी कि टेढ़ा कर देना है कुछ इस तरीके से। ये आप देख सकते हो जैसे मैंने अभी करा है, तो कुछ इस तरीके से कर देना है। और जो ये वाइपर का जो हमारा वाइपर आर्म है उसके अंदर जो है इसको डालना है कुछ इस तरीके से और इसको जो है ऊपर की तरफ उठा देना है।
ठीक है दोस्तों, और जब जैसे ही हम इसको ऊपर की साइड उठा देंगे तो ये ऑटोमेटिक लॉक हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये हमारा वाइपर यहाँ पर लग चुका है। और दोस्तों वाइपर को अच्छे से लॉक करने के लिए मैं आपको एक तरीका और बता देता हूँ। जैसे कि हमने पहले इसको टी बनाया था, वैसे ही इसको टी बनाकर और ऊपर को उठा देना है, तो ये हमारा अच्छे से लॉक हो जाएगा। तो ये फ़िलहाल तो हमारा इधर का वाइपर तो लग चुका है। अब मैं आपको दूसरे साइड का वाइपर भी बता देता हूँ कि उसको कैसे निकालना है और कैसे लगाना है। तो उसके लिए चलते हैं हम अपने दूसरे साइड के वाइपर की तरफ। तो अब दोस्तों इसको सिंपली ऐसे उठा देना है और उठाने के बाद दोस्तों वाइपर का ऐसे कुछ टी बना देना है और जो हमारा ये लॉक होता है यहाँ पर इसको पुश करना है और नीचे को वाइपर को खींच देना है। और फिर साइड से जो हमारी रबड़ होती है ये वाली, इसको साइड पे निकाल के और वाइपर को यहाँ से निकाल लेना है। तो ये हमारा ईजिली यहाँ से वाइपर निकल चुका है। तो दोस्तों ये हमारा इधर वाली साइड का भी वाइपर निकल गया है। और हम जल्दी से इसको मैं आपको वापस से लगा के दिखा देता हूँ। कुछ ज़्यादा इसमें कोई कलाकारी नहीं है, आपको आप भी आराम से इसको लगा सकते हो। तो दोस्तों मैंने इसको जो है वापस से इसको जो इसका लॉक मैकेनिज़्म है उसको थोड़ा सा टेढ़ा करूँगा यहाँ पर। और दोस्तों टेढ़ा करने के बाद मैं इसको वाइपर, जो वाइपर आर्म होता है हमारा, वाइपर आर्म बोलते हैं उसको, तो इसमें हमें इसको फिट कर देना है। तो फिट करने के लिए सिंपली जो है वाइपर आर्म में जो है इसको हम अपना जो वाइपर जो है हमारा wiper blade इसको जो है लगा देंगे यहाँ पर। तो कुछ इस तरीके से देख सकते हो दोस्तों, मैंने इसमें वाइपर आर्म में इसको रख दिया है और ऊपर की साइड को इसको खींच दिया है और फिर इसका दोबारा से टी बना के इसको ऊपर को लॉक कर दिया है। तो ये हमारा दोस्तों वाइपर दूसरे साइड का भी लग चुका है। तो दोस्तों ये कुछ सिंपल सा तरीका होता है वाइपर को रिमूव करने का और चेंज करने का।
तो दोस्तों आप भी अपनी गाड़ी में कुछ इस तरीके से वाइपर को चेंज कर सकते हैं। आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, अगली वीडियो आने तक के लिए बाय दोस्तों।